नमस्कार दोस्तों आप सभी का फिर से स्वागत है आप ही के अपने यूजूब चैनल में पित्र पक्ष यानि पित्रों की पूजा का पक्ष 21 सितंबर यानि मंगलवार के दिन से शुरू होकर 6 अक्टूबर बुद्वार के दिन तक चलेगा पित्र पक्ष पित्रों का ध्यान और तरपन विधी की जाती है जिसकी बज़े से हम दुनिया में है उनको याद किया जाता है गरुन पुरान में बताया गया है कि पित्र गण देवगणों के समान ही आशिरवाद और शाप देने की शमता रखते हैं इनकी प्रसनता से परिवार में उनती और सफलता आती है और नाराजगी से परिवार में कोई ना कोई परेशानी हमेज़ा ही बनी रहती है पित्र पक्ष का अंतिन दिन 6 अक्टूबर को होगा यानि कि बुद्वार का दिन होगा पित्र पक्ष का आरंब 21 सितंबर से हो चुका है लेकिन 20 सितंबर को शोष्ट पदी पूर्णिमा का शिराद आरंब हो जाता है पूर्णिमा के दिन अगस्त मुनी का तरपण करके उनको जल दिया जाता है और इसके बाद प्रती पता तिती यानि की अर्श्विन मास की क्रिशन पक्ष की पहले तिती जो की इस बार 21 सितंबर को है पित्रों को जल दिया जाएगा इसमें किसी भी पक्ष में जिस्तिती को ब्यक्ति की मिर्ति हुई हो उनके नाम से शराद और ब्रामन को बोजन करवाया जाता है जबकि पूरे पक्ष में उनके नाम का जल अर्पन किया जाता है पित्र हमसे सदाही खुश रहें और हमारा परिवार हमेशा ही सुकसान्ती में बना रहे है इसके लिए हमें कुछ उपाय अवश्य करने चाहिए जिसकी जानकारी आपको वीडियो के माद्यम से मिल जाएगी दोस्तो पित्र पक्ष में किये गए कार्यों से आपके पित्रों का आश्रवास सदाही आपको प्रावत होता है ऐसा माना जाता है कि पित्र पक्ष में पित्र प्रसन होते हैं तो जीवन में आने वाली सभी बाधाएं दूर हो जाती हैं लेकिन जब पित्र नाराज होते हैं त तो कई प्रकार की पुरेशानियों का सामना भी आपको करना पड़ता है। जीवन में इस तरह के लक्षन अगर आपको दिखाई दे तो समझ लेना चाहिए कि आपके पित्र आपसे नाराज है। दोस्तों अगर आपकी जमापुंजी दीरे दीरे नश्ट होने लगी है। गर में तनाव और कले का माहौल बना रहता है। और घर के सदस्यों में हमेशा ही वाद विवाद की स्थिति बनी रहती है। तो आपको समझ लेना चाहिए कि आपके पित्र आपसे रुष्ट है। वह जाएं सिक तनाव और अग्यात भै की स्थिति आपके साथ है। तो आपको ये अवश्य ही मान लेना चाहिए कि आपके पित्र आपसे रुष्ट है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप कुछ उपाई पित्र पक्ष के दोरान करते हैं तो आपके पित्र आपसे प्रशन होत और पित्र आशिर्वात से आपके जीवन के सभी कारें बनने लगते हैं। घर में आने वाली गंदगी को आम तोर पर घर में जाडू लगाकर घर से बाहर कर दिया जाता है। और छोटे-छोटे उपाय कर लेने से ही आपके घर में और आपके जीवन में कभी भी सुक और एश्वरे की कमी नहीं रहती है। सास्तरों में वर्डित है कि जिस घर के कौने-कौने की सफाई होती है उस घर में सदाही लक्षमी वास करती है। और घर के सभी वास्त दोस मिट करके घर में हमेशा खुशी भरा सकारतमक वातावरण बना रहता है। दोस्तों वैसे तो ज़ाडू लगाने के धेरो नियम होते हैं। अगर आप उन सभी का पालन करते हैं तो आपको माता लक्षमी की किरपा तो मिलती ही है। लेकिन किसी भी कारण से अगर आप उन सभी नियमों का पालन नहीं भी कर पाते हैं तो कोई बात नहीं। आज की इस वीडियो में हम आपको ज़ाडू के नीचे एक ऐसी क्या खास चीज है जिसे रखने से माता लक्षमी की किरपा आपके उपर बरसने लगेगी। उसके बारे में बात करने वाले हैं। वे कौन सी चीज है या वे कौन सी वस्तु है जिसे अगर आप अपने घर में रात्री के समय जाडू के नीचे दबा कर रख देते हैं तो माता लक्षमी की ऐसी अनुकमपा होती है कि आपके जीवन में धन की कोई कमी ही नहीं रहती तो दोस्तों अगर आप भी जानना चाहते हैं कि ऐसी वे क्या वस्तु है वे कौन सी चोटी चोटी चीजे हैं जिनका हमें ध्यान रखना चाहिए वे कौन से नियम हैं जिनने हमें अपना लेना चाहिए तो आप इस वीडियो को अंत तक देखें और कमेंट बोक्स में जै मा बना सकते हैं और जी सकते हैं एक सुख में जीवन तो दोस्तों चलिए बात करते हैं वह कौन सी चीजे हैं जो आपको अपने ज़ाडू के निचे रखनी चाहिए दोस्तों जैसा कि हमने आपको पहले बताया था कि ज़ाडू को माता लक्षमी का ही प्रतीक माना जाता है माता लक्षमी सक्षात रूप से ज़ाडू में निवास करती हैं इसलिए आपको अपने घर में ज़ाडू को विशेश रूप से ध्यान पूर्वक रखना चाहिए साब स्वच्छ जगह पर रखना चाहिए कभी भी घड़ी ज़ाडू को अपने घर में नहीं रखना चाहिए और खास सायोग पर, कुछ खास तेवारों पर, जैसे होली, दिवाली, एकादसी, शुकरवार, वीरवार, ऐसे कुछ खास सायोग होते हैं, ग्रेन बगरा, या पर पूर्णमा, अमावश्या, इन पर आपको दान करना चाहिए, दान करने के लिए क्या करें, कि आप अपने घर में से कोई भी नई जाडू को ले करके, ब्रह्म मूरत में, मंदिर के शीडियों पर रखे, छोड़ कर आ जाएं, ये दान गुप्त होना चाहिए, इसके बारे में किसी को पता ना चले, इस परकार से आप इसका दान करें, पुराने समय में, लोग ऐसा करते थे, कि जब उनकी जाडू तूट-टूटका गिरने लगती थी, पुरानी हो जाती थी, तो उसे वह अपने घर से हटा दे दे थे, क्योंकि वह जाडू आपके घर में नकारतमक उरजा को और वास्तू दोसों को उत्पन करने लगती है, अगर आप पुरानी जाडू जो तूट-टूटका गि मंदिरों सफाई करते थे, आज भी कुछ लोग करते हैं, तो आप देखेंगे कि उनके घर में हमेसा ही बरक्कत बनी रहती है, इसलिए आप भी गुप्त दान करें जाडू का, और साथी मंदिर में अवस्य दान करें, और मंदिर में साफ सफाई करें, और साथी अपनी को तूट तूट कर गिरने लगी है पुराणी हो गई है उसे आप उठा करके प्रवाइत कर दें, अपने घर से निकाल दें, ताकि वह आपके घर में किसी भी प्रकार का वाश्तुदोस उत्पन ना करें इसके अलावा दोस्तो एक नियम आप अपने जीवन में अपना लें ताकि आपके घर में कभी भी किसी प्रकार की धन हानी बिलकुल भी ना हो वे अन्य प्रकार की समस्याई भी उत्पन ना हो आप ये इस बात का खास ध्यान रखें कि जब भी आप अपने घर में पोचा लगाएं ज़ाडू लगाएं और पोचा लगाएं तो आप खास ध्यान रखें कि पोचा लगाने वाले पानी में थोड़ा सा नमक याफर फिटकरी अवर्श मिला लें साथ ही जहां भी आप ज़ाडू लगा रहें ये देख लें कि आपके कहीं कोई जूटाय तो नहीं गिरा हुआ ह जूटन आदी तो नहीं गिरी हुई है उसके उपर सीधे तोर से कभी भी आप ज़ाडू ना लगाएं क्योंकि दोस्तों आगो बताया था कि ज़ाडू को साक्षात रूप से लक्षमी का परतीक माना जाता है अगर आप जूटन पर सीधी ज़ाडू लगाते हैं तो इससे म मानता है जो प्राचीन समय से चली आ रही है जो भी कोई व्यक्ति इस मानता का पालन करता है उसके जीवन में कभी भी दुख नहीं होते हैं दर्जदरता नहीं होती है उसका जीवन सुख और एश्वर से भरा ही रहता है दोस्तों इसके अलावा कर आप चाहते हैं कि आपके गर में हमेशा कंद इस्थेर हो जाएं, तो इसके लिए आप क्या करें, कि आप जब भी नई जाडू लेकर आए अपने गर में तो इसको लातबी सीधे रूप से अपने घर में इस्तेमाल करना शूरू ना करें। बलकि आप जब उसको लेकर आएं तो उसके हैंडल पर आप कोई भी सफेद रंग का धागा या फिर जो कलावा होता है या मोली जिसे कहते हैं जो हवा नादी कोई पूजा करते वक्त अपने हाथ पर हम भानते हैं, उसे आप जाडू की हैंडल पर भान दे। ऐसा करने से माता लक्षमी सदयव आपके घर में इस्थेर और इस्थाई वाज करने लगती हैं। इसके अलावा जब भी आप अपनी घर में जाडू का इस्तमाल करें, उससे पहले आप पहली वर इस्तमाल करने से पहले एक बार जाडू को साफ पानी से दो करके उसे सुखा इसे आप इसस्तमाल करें। दोस्तों आप आपको बताते हैं एक विसेश परयोग यानि जाडू के नीचे आंको क्या रखना है उस परयोग के बारे में। इस परयोग को आप खास तोर प्रकार से आप अपना ले और इसे प्रतिजिन करें। आपको बहुत हीवब आतरी को खाना वाना खा करके निर्वित हो जाएं, तब उसके बास सोने से पहले आप अपने गर के मुख्य दर्वाजे के पास जाडू को लिटा कर रख दें, ये तो आथको पता ही है कि जाडू को कभी भी खड़ा नहीं रखते हैं, जाडू को हमेशा ही लिटा करके रखते और जाडू के नीचे आप 4-5 दाने जीरे के डाल दे, जीरा तो हर किसी के घर में प्राप्त होता ही है, हर किसी के पास होता है, साथ ही आप गिंती करके आप 11 दाने सुखे धनिये के भी डाल दे, यानि कि साबू धनिये के डाल दे, अगर आपके पास नहीं है, तो आप दिन म सजीरा और ग्यारा दाने सूखे धनिये के डाल दे खास्त और पर दोस्तों आपको ये प्रियोग रात तरी को ही करना है आप इस प्रियोग को किसी भी दिन कर सकते हैं सोंबार से ले करके रवी बार तक आप किसी भी दिन से इस प्रियोग को सुरू करें और प्रति दिन करें अब आपको क्या करना है कि अगले दिन सुबह उठकरके अपने घर में जब आप जाडू लगाएंगे, तो आप उन जीरे और जो सूखे धनिये के दाने से उसे भी घर के कुड़ा करकेट के साथ ही बाहर निकाल करके जाडू के साथ फेंग दे। ऐसा माना जाता है कि आपके घर में जो भी नकारतमक उरजा थी, दरदरता थी, धन हाने होने के जो योग थे, वे सभी योग इस जाडू की गंदगी के साथ आपने अपने घर से बाहर निकाल दिये। और जिस घर में संपूर्ण रूप से सफाई होती है, वहाँ पर माता लक लक्षमी के परवेश अवश्य ही होता है, जो भी कोई ये उपाय करता है, उसके घर में बरकत बढ़ती है और सुख समर्दी आती है, तो दोस्तों आज की वीडियो में केवले इतना ही, कल फिर आप से मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ, तब तक लद्द्य में जाते धन्यवाद, कमेंट बॉक्स में लिखना न भूलें, जै मातादी, जै मालक्षमी, जै बजरंग बली